दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, पंचायत चुनाव खत्म होते ही बिहार के गांव सोलर लाइट से जगमग होंगे, जाने नीतीश सरकार की क्या है तैयारी। जी हां, इस साल के अंत तक गांवों की गलियां सोलर लाइट से जगमगाने लगेंगी। पंचायत चुनाव समाप्त होते ही गांवों में सोलर स्ट्रीट लाइट लगाने की योजना को साकार किया जाएगा। इस योजना पर अमल करने के लिए एजेंसियों का चयन होने लगा है। पहले चरण में सोलर लाइट उत्पादक कंपनियों का चयन किया गया है। अब उन एजेंसियों का चयन किया जा रहा है जो गांवों में जाकर सोलर स्ट्रीट लगाएगी। एजेंसियों का चयन ब्रेडा के माध्यम से हो रहा है। सोलर लाइट लगाने के लिए एजेंसियों का चयन दो स्तर पर हो रहा है। पहली एजेंसी वह होगी जो सोलर स्ट्रीट लाइट से संबंधित उपकरणों का निर्माण करती है। दूसरी एजेंसी वह होगी जो गांव में जाकर केवल सोलर लाइट लगाएगी। बड़ी खबर, बिजली का स्मार्ट मीटर लगवा चुके लोगों की परेशानी होगी खत्म, 4G नेटवर्क वाले मीटर से मिलेगा नेटवर्क। जी हां, बिहार में अब बिजली का स्मार्ट मीटर लगवा चुके लोगों को परेशानी नहीं होगी। अब रिचार्ज करने के साथ ही तुरंत बिजली बहाल होगी। पहले रिचार्ज के बाद बिजली के लिए घंटों का इंतजार करना पड़ता था, लेकिन अब इस समस्या का हल निकल गया है। दरअसल स्मार्ट मीटर वाले इलाकों से शिकायत आती रहती थी कि रिचार्ज के बाद भी घंटों का इंतजार करना पड़ता है। उपभोक्ता इसको लेकर परेशान रहते थे। इस गंभीर समस्या को देखते हुए बिजली कंपनी इसमें बड़ा बदलाव की है। कंपनी ने हाईटेक स्मार्ट मीटर को बदलने का निर्णय लिया है। वह स्मार्ट मीटर 4G होगा, जिसका नेटवर्क हाई स्पीड का होगा, जिसमें 4G का सिम इस्तेमाल किया जाएगा। आपको बता दें कि अब तक जो मीटर लग रहे थे उनमें 3G का सिम इस्तेमाल हो रहा था, जिसके कारण किसी किसी इलाके में नेटवर्क की समस्या बन रही थी। प्राथमिकता के तौर पर पहले उन इलाकों के मीटर बदले जाएंगे जहां नेटवर्क की समस्या रहती है। उन इलाकों में बिजली मीटर को बदलकर 4G मीटर लगाया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में राजस्व कर्मियों की मनमानी होगी खत्म, मॉडर्न रिकॉर्ड रूम में मिलेंगे नक्शा समेत जमीन के सभी दस्तावेज। जहां राजस्व कर्मियों की मनमानी को खत्म कर अंचल में एक ही छत के नीचे मामूली शुल्क लेकर 28 तरह की जमीन राजस्व के नक्शा आदि दस्तावेज उपलब्ध कराने को आधुनिक अभिलेखागार सह डाटा केंद्र योजना का 15 जुलाई को पहला चरण शुरू होने जा रहा है। इस चरण में 15 जिलों के 75 अंचल में मॉडर्न रिकॉर्ड रूम काम करने लगेंगे। अंचल कार्यालय परिसर में बने इस आधुनिक रिकॉर्ड रूम की सेवा जनता को देने से पहले सबको चेक करने के लिए राजस्व भूमि सुधार विभाग ने नोडल पदाधिकारी नियुक्त कर दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गोपालगंज, सारण, समस्तीपुर, सीतामढ़ी, नवादा, खगड़िया के चार चार अंचल, बक्सर छः, मुंगेर तीन, बांका सात, कैमूर सात, औरंगाबाद पाँच, गया छः, कटिहार आठ, सुपौल सात और सहरसा की दो अंचल के मॉडर्न रिकॉर्ड रूम का संचालन 15 जुलाई से शुरू किया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड की मैट्रिक परीक्षा 2023 के लिए पंजीयन शुरू, 14 से ऊपर होनी चाहिए उम्र। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक परीक्षा 2023 के लिए पंजीयन की तिथि घोषित कर दी है। 11 से 31 जुलाई तक पंजीयन होगा। वर्तमान में नौवीं में पढ़ाई करने वाले छात्र अपना पंजीयन करा सकते हैं। बोर्ड ने स्पष्ट किया है कि केवल मान्यता प्राप्त स्कूल के छात्र ही पंजीयन कराएंगे। पंजीयन के लिए छात्र की आयु कम से कम 14 साल होनी चाहिए। पंजीयन ऑनलाइन होगा। पंजीयन करने से पहले छात्रों को स्कूल के प्राचार्य छात्रों को फॉर्म मुहैया कराएंगे। निर्धारित तिथि के बाद पंजीयन स्वीकार नहीं किया जाएगा। आपको बता दें कि बोर्ड एक बार पंजीयन कराने पर छात्र तीन बार परीक्षा दे सकते हैं। बड़ी खबर, बिहार में आज से खुलेंगे स्कूल कॉलेज, पहले से दसवीं तक के लिए अगस्त तक करना होगा इंतजार। जी हाँ, बिहार में आज यानी सोमवार से 50 फीसदी विद्यार्थियों की उपस्थिति के साथ प्रदेश भर में दसवीं से ऊपर की कक्षाओं के सभी सरकारी एवं निजी उच्च माध्यमिक विद्यालय, महाविद्यालय, विश्वविद्यालय और तकनीकी शिक्षण संस्थान खुल जाएंगे। कोरोना महामारी के चलते 5 अप्रैल 2021 को सरकार ने सभी शिक्षण संस्थान को बंद कर दिया था। इस प्रकार अंठानवे दिनों के बाद शैक्षणिक संस्थानों में शिक्षण कार्य आरंभ होंगे और इसी के साथ कैंपस में चहल पहल लौटेगी, जबकि पहली से दसवीं कक्षा के सरकारी एवं निजी विद्यालय अगस्त में खोले जाएंगे। अगली बड़ी खबर, पाँच साल बाद आज से फिर शुरू होगा जनता दरबार, सीएम नीतीश सुनेंगे जनता की समस्या। जी हां, जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम पाँच साल बाद फिर शुरू हो रहा है। 12 जुलाई यानी आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जनता की समस्या को सुनेंगे। हर सोमवार को मुख्यमंत्री के समक्ष लोग अपनी समस्या रखेंगे और ऑन स्पॉट ही लोगों की समस्याओं का निष्पादन का निर्देश मुख्यमंत्री पदाधिकारियों को देंगे। आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए जनता दरबार में आने वालों के बीच सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा। इसी के अनुसार लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है। आरटीपीसीआर की जांच के बाद ही लोग जनता दरबार में हिस्सा ले सकेंगे। जनता दरबार में आज शिक्षा कल्याण, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, श्रम संसाधन, स्वास्थ्य, सामान्य प्रशासन, कला संस्कृति एवं वित्त विभाग से संबंधित शिकायतें सुनी जाएंगी। मोबाइल ऐप जेकेडीएमएम के माध्यम से भी किसी समस्या या शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। इस ऐप का पूरा नाम जनता के दरबार में मुख्यमंत्री और इसे जेकेडीएमएम की वेबसाइट से डाउनलोड किया जा सकता है या गूगल ऐप पर भी है। आवेदन करने के लिए संबंधित लोगों को आधार संख्या और मोबाइल नंबर देना होगा।
बड़ी खबर, राज्य में दो रूट ठप होने से उत्तर बिहार में रेल परिचालन बेपटरी, बारह ट्रेनें रद्द, कई के रूट बदले। जहां मुजफ्फरपुर नरकटियागंज रेलखंड के सगोली मझौलिया व दरभंगा समस्तीपुर रेलखंड के मुक्तापुर रेल पुल पर बाढ़ के पानी के दबाव के कारण रविवार भी उत्तर बिहार में ट्रेनों का परिचालन प्रभावित रहा। जयनगर, दरभंगा व नरकटियागंज होते ही चलने वाली सभी ट्रेन बदले रूट से चली है, जबकि दोनों रूटों से चलने वाली बारह ट्रेनें सोमवार तक के लिए रद्द कर दी गई है। इससे महीनों पूर्व टिकट लेने वाले यात्रियों को ऐन वक्त पर अपनी यात्रा स्थगित करनी पड़ी है। बड़ी खबर, स्मार्ट सिटी पटना में अगस्त से शुरू होंगे नौ जन सुविधा केंद्र, आधार कार्ड, पासपोर्ट समेत मिलेगी ये सुविधाएं। जहां स्मार्ट सिटी पटना में अगस्त के पहले सप्ताह से नौ जन सुविधा केंद्र की शुरुआत कर दी जाएगी। पटना स्मार्ट सिटी लिमिटेड की ओर से पूरी तैयारी कर ली गई है। जन सुविधा केंद्र संचालन के लिए एक निजी एजेंसी का चयन भी कर लिया गया है। पहले चरण में नौ वार्डों में जन सुविधा केंद्र का शुभारंभ होगा। दूसरे चरण में 18 जन सुविधा केंद्र का निर्माण जल्द ही शुरू होगा। निजी एजेंसियां ही जन सुविधा केंद्र का संचालन करेंगी। जन सेवा केंद्रों का निकटतम वार्डों के साथ टैग किया जाएगा। निजी एजेंसियों का नाम महाबौद्ध जन स्वास्थ्य एवं सर्वांगीण विकास केंद्र रखा गया है। शुरुआती दौर में जन सुविधा केंद्र के जरिए नगर निगम की सभी जनोपयोगी योजनाएं और कार्यों की शुरुआत की जाएगी। साथ ही जिला प्रशासन से जुड़ी सभी जनोपयोगी और पोस्ट ऑफिस से जुड़े सभी तरह के कार्य एक ही छत के नीचे कराए जा सकेंगे। सबसे पहले नौ वार्डों में शुरुआत होगी, उसमें वार्ड संख्या चौदह, इक्कीस, बाईस, अड़तीस, तिरालीस, छियालीस, तिरपन, अंठावन और पैंसठ शामिल है। इसके अलावा इन जन सुविधा केंद्र में आधार कार्ड, आवास प्रमाण पत्र, जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र, होल्डिंग टैक्स, कचरा शुल्क, ट्रेड लाइसेंस शुल्क का भुगतान, सरकारी स्कूल और कॉलेज का फीस, पैन कार्ड, बिजली बिल, राशन कार्ड, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, टैक्स भुगतान, म्यूटेशन शुल्क, passport, voter ID, post office और जिला प्रशासन आदि की सेवाएं मिलेगी। अगली बड़ी खबर, 15 अगस्त पर अलर्ट रहेंगे सभी रेलवे स्टेशन, जीआरपी को मिला चौकन्ना रहने का आदेश, यात्रियों की होगी नियमित जांच। जी हां, दरभंगा पार्सल ब्लास्ट के बाद 15 अगस्त पर सुरक्षा को लेकर सूबे के रेलवे स्टेशन पर अलर्ट जारी कर दिया गया है। रेल एसपी विकास वर्मन की ओर से पटना जंक्शन, दानापुर, पाटलिपुत्र, पटना साहिब समेत अन्य स्टेशनों पर जीआरपीओ को 24 घंटे चौकन्ना रहने का निर्देश दिया है। साथ ही आने जाने वाले ट्रेनों, प्लेटफॉर्मों, पार्सल घर, circulating area, ticket counter, waiting hall सहित अन्य संवेदनशील जगहों की जांच व यात्रियों की तलाशी लेने का भी कड़ा निर्देश दिया गया है।
बड़ी खबर, बिहार के कई जिलों में 15 जुलाई तक बारिश और वज्रपात का अलर्ट। जी हां, बिहार में आसमान से आंशिक बादलों का बसेरा है और अधिकतम तापमान सामान्य के आसपास बना हुआ है। मानसून की ट्रप लाइन अभी राज्य के किसी भी भाग से नहीं गुजर रही है। पिछले 24 घंटे में कई जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई है, जिसमें गर्मी और उमस से राहत मिली है। एक दो जगहों पर हुई अत्यंत भारी बारिश से जनजीवन पर असर पड़ा है। राज्य में सबसे ज़्यादा बारिश फारबिसगंज में हुआ है, जहां पिछले 24 घंटे में 130 मिलीमीटर बारिश हुई है। अत्यंत भारी बारिश से इस इलाके में जगह जगह जल भराव की स्थिति हो गई है। मौसम की स्थिति को देखते हुए राज्य भर में 15 जुलाई तक के लिए बारिश और वज्रपात का येलो अलर्ट मौसम विभाग के द्वारा जारी किया गया है। बड़ी खबर, बिहार में एक साथ एक सौ उनचालीस पुलिसकर्मी सस्पेंड, महिला सिपाही की मौत के बाद किया गया था बवाल। जी हां, पटना पुलिस लाइन में महिला कांस्टेबल की मौत के बाद बवाल मामले में बड़ी कार्रवाई हुई है। पटना एसएसपी उपेंद्र कुमार शर्मा ने मामले में दोषी पाए जाने के बाद एक सौ उनचालीस पुलिस जवानों को निलंबित कर दिया है। इन पुलिस कर्मियों को योगदान देने के तुरंत बाद ही निलंबित कर दिया गया है। मामला 2 नवंबर 2018 का है, जब पुलिस लाइन में एक महिला कांस्टेबल की मौत के बाद पुलिस लाइन में मौजूद जवानों ने जमकर हंगामा किया था। इस दौरान उग्र जवानों ने कई पुलिस अधिकारियों की जमकर पिटाई भी कर दी थी। इसके बाद से इस मामले की जांच चल रही थी। बिहार में तेज हुआ शाह और मात का खेल, चिराग से मिले श्याम, शहाबुद्दीन के परिवार से सिद्दीकी। जी हां, बिहार में शाह और मात का खेल तेज हो गई है। एनडीए से बंधन टूटने के बाद चिराग को महागठबंधन में शामिल करने की कवायद राजद ने तेज कर दी है। लालू के दूत के रूप में राजद नेता श्याम रजक उनसे मिले और लालू से उनकी बात भी करवाने की बात सामने आ रही है। इधर वरिष्ठ नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी ने सारण के पूर्व सांसद प्रभुनाथ सिंह से मुलाकात की है। दो तीन दिन के अंदर हुई ये दोनों मुलाकात के बाद बिहार में राजनीतिक सक्रियता बड़ी तेजी से बढ़ रही है। सूत्रों का कहना है कि 5 जुलाई को पार्टी का स्थापना दिवस मनाने के बाद राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद ने अपने दूतों को विभिन्न नेताओं से मिलने के लिए भेजा है। बड़ी खबर, कोरोना वैक्सीन को बर्बाद करने में बिहार देश में दूसरे नंबर पर, कोवैक्सीन में पटना अव्वल और कोविशील्ड में मुजफ्फरपुर टॉप पर। जी हां, कोरोना वैक्सीन की कमी से जहां एक ओर लोग टीकाकरण से वंचित रह जा रहे हैं, वहीं स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही के कारण बड़ी संख्या में वैक्सीन बर्बाद हो रही है। इसका खुलासा 6 जुलाई को केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा देश भर के राज्यों की समीक्षा के दौरान हुआ। स्वास्थ्य मंत्रालय की समीक्षा में पाया गया कि बिहार में 1 मई से 19 जून तक यानी सिर्फ 50 दिनों में वैक्सीन की दो लाख छियासठ हजार चार सौ अड़तीस डोज स्वास्थ्य विभाग ने बर्बाद कर दी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की समीक्षा के बाद राज्य स्वास्थ्य समिति ने जो आंकड़ा जारी किया है उसके अनुसार कोविशील्ड वैक्सीन बर्बाद करने में मुजफ्फरपुर राज्य सबसे पहले स्थान पर है, जबकि कोवैक्सीन बर्बाद करने में पटना सबसे पहले स्थान पर है।
बड़ी खबर, उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन पहुंचे मुंगेर, कहा बंदूक कारखाना को किया जाएगा विकसित, बनेगा औद्योगिक हब। जहां बिहार के उद्योग मंत्री व बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता शाहनवाज हुसैन कल रविवार को मुंगेर दौरे पर थे। इस दौरान उन्होंने पत्रकारों से भी बात की। उन्होंने कहा कि मुंगेर को औद्योगिक हब बनाया जाएगा। उद्योग मंत्री ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जमकर तारीफ की और कहा बिहार तेजी से विकास कर रहा है। उन्होंने ऐतिहासिक बंदूक कारखाना के विकास की भी बात कही। और अंत की बड़ी खबर, उत्तर प्रदेश में नई जनसंख्या नीति का ऐलान, सीएम योगी बोले बढ़ती आबादी विकास में बाधक। जी हां, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नई जनसंख्या नीति का ऐलान कर दिया है। नई नीति का ऐलान करते हुए सीएम योगी ने कहा कि बढ़ती आबादी विकास में बाधक होती है, इसीलिए जनसंख्या नियंत्रण के लिए और कोशिश जरूरी है। सीएम नीतीश ने कल लखनऊ में एक कार्यक्रम के दौरान नई जनसंख्या नीति का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि इस मामले में जागरूकता की भूमिका काफ़ी अहम है। उन्होंने कहा कि जनसंख्या नीति का संबंध हर नागरिक से है। बढ़ती जनसंख्या गरीबी का कारण है। उन्होंने कहा कि दो बच्चों के बीच भी गैप होना चाहिए। अगर दो बच्चों के बीच एक अच्छा अंतराल नहीं होगा तो उनके पोषण पर भी असर पड़ेगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि यूपी की तरह क्या बिहार में भी जनसंख्या नियंत्रण के लिए कोई कानून आना चाहिए या नहीं? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।